Hello दोस्तों, मैं हूं देविंदर, आप देख रहे हैं the Indian rail guru. दोस्तों आप सबका स्वागत है एक इंफॉर्मेटिव वीडियो में। दोस्तों मैं फ़िलहाल हूँ Nagpur Railway station के Dormitory में। दोस्तों Non AC Dormitory है ये, एसी Dormitory में अभी रेनुअल्स का काम चल रहा है। तो ये मैंने ऑनलाइन बुक की थी, तो इसका हालत दिखाता हूँ मैं आपको कैसी हालत है। पूरा ही कचड़ा कचड़ा फैला हुआ है। मेरे को बुक आ, मैंने बुक की थी ऑनलाइन, आने के बाद यहाँ देखा इतना कचड़ा है, कोई साफ़ सफाई के लिए नहीं आ रहा है बोलने के बाद भी। और इस ना यहाँ कोई पूछने वाला है कि कौन आ रहा है कौन आ रहा है, किसकी बुकिंग है या नहीं है। आपके सामान की भी कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है यहाँ पे। वो अपनी आप अपनी सेफ्टी के ऊपर रख सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ क्या गंदगी फैली हुई है पूरे में। देखिए दोस्तों, हर तरफ कूड़ा ही कूड़ा देखने को मिलेगा। देखो हर तरफ कूड़ा ही कूड़ा है दोस्तों। और ये बंकर बेड है, एक ऊपर एक नीचे, इस टाइप का पूरा है बना हुआ है। हर तरफ कूड़ा फैला हुआ है, देखिए हर तरफ। अब इसका वॉशरूम और दिखा देता हूँ मैं आपको, उसकी क्या हालत है। देखिए देखिए क्या हालत है वॉशरूम की हालत, देखिए क्या हालत है। पूरा गंदा ही गंदा फैला है, कोई साफ सफाई नहीं, कोई कुछ नहीं। देखो, और देखिए बोतल भी रखी है यहाँ दारू की। देखिए Dormitory में ये हालत है Nagpur Dormitory की। और इसके Dormitory की इतनी बुरी हालत है कि क्या बताएं, कोई रुक नहीं सकता यहाँ, बहुत बुरा हाल है। कोई साफ़ सफाई के लिए कोई नहीं, कोई कुछ नहीं, बिल्कुल इतनी गंदी हालत में है जिसकी कोई आज तक कभी भी इतनी गंदी Dormitory कहीं नहीं देखी जितनी यहाँ पे है Nagpur स्टेशन पे। हर जगह ही कूड़ा इतना फैला हुआ है, किसी भी फर्श पे देख लो, कहीं देख लो, हर जगह कूड़ा। अब देखो ये सामान रखने के लिए बनाया है, इसके अंदर भी कूड़ा पड़ा हुआ है। तो इसमें हर तरफ की कूड़ा फैला हुआ है। एक इंफॉर्मेशन वीडियो थी, आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना। फ़िलहाल इस वीडियो में यही आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन वीडियो थी ये। अगर आप नागरा सॉरी नाग Nagpur Railway station आए तो ये Dormitory में पहले एक बार चेक कर लेना, उसके बाद ही बुक करना। बाकी बुक करने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि साफ़ सफाई का कोई मतलब ही नहीं है। मैंने आपको दिखाया सारी चीज़, वॉशरूम से लेके सब कुछ। वॉशरूम के अंदर की हालत दिखा दूंगा तो आप देख नहीं सकते, इतना गंदा हालत पड़ी हुई है। विंडो वगैरह पे इतने बड़े बड़े जाले लगे हुए हैं, बहुत जर्जर हालत में है।